पत्ना में इचालान से काफी लोग परिशान है जिस तरह से एक दिन में ही वाहन के तीन बार चालान काटे जा रहे हैं इसको लेकर लोगों में नाराजगी है इसका विरोध करते हुए बिजेपी के निता क्रिशनकलू ने आज पत्ना के बास घाट पर नितिश कुमार की तस् सिस्टम है जो लोगों को परिशान कर रहा है इसको लेकर मोटर साइकल का दासंसकार कर दिया गया है उन्होंने मांग की है कि इस तरह के नियम को बदला जाए जिसमें एक ही दिन में कई बार चालान काटे जा रहे हैं उनकी बात नहीं मानी गई तो आगे भी आंदो लंज जारी रहेगा बिहार सरकार के सिस्टम का आज हम लोगों ने पटना के पास हाट पे दासंसकार किया है मोटर साइक वहार जीस तरीके से एक वेक्ति का एक दिन में पांच-पांच बार चलान काटा जा रहा है कही ने कहीं लोग इससे परिशान है चाहे वो दैनिक मज़ूर पतरकार हों चातर हों चात्राएं आजवान सभी लोग इससे आहत हूख चुकेए और विश्तित तोर पर आई मुट लोगों वी खाने का प्रयास के ऑखाया है तो इस तरीके से और अज परिशान हैं और हम लोगों ने आज बोटर सब्सक्राइब कर दोटा की अब बात खाट पर यहां पे मूर्जे जिलाए जाते हैं और हम लोगों ने आज इसको चिलाने का जाने देखा नहीं इस सी तोर पर रातिर सम्कार इसे चागे की मुझे परूरता है और अवन अंदोलन होगा इस तरह से जो चलांग को लेकर जो सिस्टम ने आया है उसको लेकर काफी विरोज भी सरकों पड़े देखने को पत्रकार बंदू है, हर रेक्षी ट्रस्थ है यातायात कानून से ही तो निश्ची तोर पे ममलोग या माध्यम से सरकार को जगाने का और आया दिखाने का कारेकर है और इस पूरे नियम में काई बदलाव चाहिए इसलिए हम लोगों ने आजिस कारेकरन को दिखाने का प्रैस किया नाम देए प्रिश्चना परसुन करेंगे